Time management का तीन दिन का काम एक दिन में कैसे करें, आठ तरीके आज मैं दूंगा। मुकेश अंबानी, वारेन बफे जैसे बड़े-बड़े लोगों को भी ये समय बराबर मिला है और 24 घंटा ही मिला है। इस वीडियो में आठ कमाल का आइडिया मैं दूंगा। प्रथम आइडिया, आप आज ही अगले दिन की प्लानिंग कर लें, कल क्या-क्या करनी है। एक तो आपको फायदा ये मिलेगा, चैन से नींद आएगी और अगले दिन पता चल जाएगा कि मुझे क्या करनी है। एक बार में एक काम को ही फोकस करें, 30 से 35 मिनट का टाइम बैचिंग करें और उसमें अपने काम को पूरा करें। तीसरा जो आइडिया है टाइम मॉनिटरिंग। आप एक बार दोपहर में अपने टाइम को देखें कि मेरा टाइम कहाँ कहाँ इन्वेस्ट हो रहा है, और एक शाम को देखें कि मेरा हर घंटे का टाइम कहाँ इन्वेस्ट हुआ। अगर एक सप्ताह करते हैं तो ये पता चल जाती है कि आपका टाइम कहाँ इन्वेस्ट हुआ। आप अपनी बॉडी के क्लॉक को पहचानें, आप कब एक्टिव रहते हैं, आप सुबह में एक्टिव रहते हो या शाम में या दोपहर में या रात में, उसी समय अपने मुख्य काम को करें। पांचवा पॉइंट, जो भी मीटिंग जो भी काम स्टार्ट करे उसका एंड रिजल्ट ध्यान रखे। एक घंटे का मीटिंग है, कहीं दो घंटे तो आप नहीं कर रहे हैं। उस समय को एंड ध्यान रखें और उसी समय मीटिंग को अटेंड। काम करते वक्त इंटरवल की आवश्यकता होती है। 45 मिनट का काम करें और 5 मिनट का ब्रेक लें। देखिए, हो सकता है कि आपके काम में और मजा आना चालू हो जाए। किसी को हाँ कहने से पहले 100 बार सोचिए, आपका वह व्यक्ति समय चुरा लेता है। एक बार एक व्यक्ति ने मुझे बोला कि बाबू मुझे ये काम करनी है। मैंने बोला मेरे पास टाइम नहीं है, मैं ये काम आपका नहीं कर सकता हूँ। टू डू लिस्ट में आठवें पॉइंट यानी अंतिम पॉइंट को जो 10 मिनट से कम समय लेते हो उस काम को न डालें। 10 मिनट से जितने कम टाइम में है वो हो जाता है, उस काम को टू डू लिस्ट में बिल्कुल ना डालें।